Hello friends, welcome back to my channel Life of Liza. तो first of all I want to say all of you sorry because for some personal reason मैं कुछ दिनों से वीडियो नहीं डाल पा रही थी। तो अभी से पहले जैसे मैं वीडियो अपलोड करती थी, अभी से फिर से मैं वैसे ही वीडियो अपलोड करूँगी। तो कई सारे सब्सक्राइबर मुझे बहुत बार पूछते रहते हैं कि मैम मेरा तो कभी कोई सिम्टम मुझे नोटिस नहीं आया है, फिर भी मेरा पीरियड्स मिस हो गया है, तो क्या without any symptoms pregnancy possible है? तो आज इस विषय में हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि मेरा क्या एक्सपीरियंस है, वही मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। देखिए, मेरे टाइम पे जब मैं pregnancy प्लानिंग कर रही थी तो आफ्टर गेटिंग pregnant मुझे बहुत सारे सिम्टम्स ऐसे नजर आया था, जैसे उल्टी होना, जैसे कॉन्स्टिपेशन, उसके अलावा भी फेस में थोड़ा थोड़ा पिंपल्स था और थोड़ा सा भारीपन ऐसा महसूस होना। तो उसके बारे में मैंने ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया हुआ है। लेकिन मेरे ऐसे बहुत सारे कलीग्स को मैं जानती हूँ जिन लोगों को मतलब जो लोग pregnancy प्लानिंग कर रहे होते हैं लेकिन फिर भी उन लोगों की कोई भी सिम्टम्स नहीं होता है, but still they are pregnant. तो मैं आप लोगों को यही कहूँगी कि देखिए, हमेशा ये ज़रूरी नहीं है कि सबको pregnancy के symptoms आ रहा है तो मतलब मुझे भी pregnancy के symptoms आएगा, ऐसा नहीं है। अगर आप बेबी प्लानिंग कर रहे हो, डॉक्टर से एडवाइस ले रहे हो, आप ओव्यूलेशन डेट पे इंटरकोर्स कर रहे हो, एवरीथिंग is okay. तो अगर आपको कोई भी सिम्टम्स नज़र नहीं आ रहा है, कोई भी जैसे उल्टी होना, जैसे कॉन्स्टिपेशन होना, कुछ भी प्रॉब्लम्स, आपको इवन ये भी फील नहीं हो रहा है कि हाँ कुछ बॉडी में ऐसे भारीपन महसूस हो रहा है, that means ये नहीं है कि आप pregnant नहीं हो। तो आप ऐसा मत सोचो। बेस्ट वे यही होता है कि आपका जो पीरियड्स डेट है, पीरियड्स डेट के एटलीस्ट 10 to 12 days बाद आप यूरिन टेस्ट कीजिए। मेरे टाइम पे जैसे मैं लगभग एक साल से मैं ट्राई कर रही थी, मैं डॉक्टर के पास जा रही थी, तो मुझे कुछ कुछ सिम्टम्स ऐसे आया था। तो इसीलिए मैंने जल्दबाजी में क्या किया था, मेरा जो पीरियड्स का डेट था उस दिन मिस होने के बाद मैंने नेक्स्ट डे ही यूरिन किट टेस्ट किया था। लेकिन उसमें क्या प्रॉब्लम हुआ था, मेरा नेक्स्ट डे मैंने जब यूरिन किट टेस्ट pregnancy का मैंने टेस्ट किया था तो उसमें मेरा नेगेटिव रिजल्ट आया था। तो मैं सबको यही कहूँगी, ये बात का आप हमेशा ध्यान रखिए, पीरियड्स मिस हो गया, नेक्स्ट डे ही आप अगर टेस्ट कर रहे हो तो हो सकता है आपका यूरिन टेस्ट पॉजिटिव आ जाए, लेकिन हमेशा ये ज़रूरी नहीं है कि आपका pregnancy test next day ही पॉजिटिव आ जाए। तो फिर वेट कीजिए, 10-12 दिन तक आप वेट कीजिए, उसके बाद जाके आप फिर से वो टेस्ट और एक बार कीजिए, तब अगर नेगेटिव आ रहा है then आप नेक्स्ट पीरियड्स के लिए वेट कीजिए, या तो फिर अगर पीरियड्स नहीं आ रहा है then you should go to a gynaecologist. तो मैं यही कहूँगी 100% कोई भी मतलब ऐसे सिम्टम्स के ऊपर आप भरोसा मत कीजिए। कोई कोई तो ये कहते हैं कि घर पे आप टूथपेस्ट से टेस्ट करो या तो फिर शुगर से टेस्ट करो तो उससे भी आपको पता चल सकता है। बट फ्रैंकली स्पीकिंग मैंने कभी ये सब नहीं किया था। मुझे कुछ कुछ जैसे इम्प्लांटेशन का सिम्टम्स पता था, ओव्यूलेशन का सिम्टम्स मैं तो वैसे भी डॉक्टर के पास ही जाती थी, ओव्यूलेशन स्टडी करवाती थी, तो मैंने डॉक्टर ने मुझे जो जो कहा था वो वो मैंने फॉलो किया था, एकदम पाई टू पाई मैंने वो वो फॉलो किया था। इम्प्लांटेशन का सक्सेसफुल होने का कुछ कुछ सिम्टम्स मुझे जैसे आया था, जैसे इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग वगैरह या तो फिर पेट के निचले हिस्से में थोड़ा सा पेन होना, पैर में थोड़ा सा क्रैम्पिंग, ये सब सिम्टम्स मैं देख के थोड़ा सा समझ गई थी कि हाँ इस बार इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल हुआ है। लेकिन मेरा पीरियड्स मिस होने के नेक्स्ट डे जब मैंने यूरिन की टेस्ट किया था, हम लोग कर लेते हैं जल्दबाजी में, मैंने भी किया था, लेकिन वो मेरा नेगेटिव आया था। तो फिर इसमें मतलब ऐसा सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है कि पीरियड्स के नेक्स्ट डे मेरा यूरिन टेस्ट नेगेटिव आया है that means I am not pregnant, क्योंकि उसके 12 दिन बाद मैंने फिर से वो टेस्ट करवाए थे and then it was positive. तो इन शॉर्ट मैं आपको यही बताऊंगी कि आप यूट्यूब में वीडियोस वगैरह देख रहे हो, लोगों से बात कर रहे हो, सब कुछ प्रॉपर है, लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है कि उनके टाइम पे जो जो सिम्टम्स हुआ था मेरे टाइम पे भी वही सिम्टम्स होगा, तो उन्होंने जो जो फॉलो किया था मुझे भी वही वही फॉलो करना है, ऐसा नहीं है। आप अपने बॉडी के हिसाब से फॉलो कीजिए। अगर आपको एकदम 100% रिलाई करना है तो आप एक अच्छे गायनोलॉजिस्ट के पास जाइए। गायनोलॉजिस्ट आपको जो जो एडवाइस कर रहा है वो एडवाइस और फॉलो कीजिए। जैसे मैं मेरे चैनल पे मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है मैं वो ही आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। मेरे टाइम पे मुझे जो जो सिम्टम्स हुआ था वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया, but that's not mandatory, it will be same to you. So friends, I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा है। हेल्पफुल रहा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आगे आने वाली हूँ ऐसी बहुत सारी pregnancy रिलेटेड टॉपिक लेके जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। Thanks for watching Life of Liza. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Till then bye bye.